कांग्रेस और बीजेपी दोनों का मैनिफेस्टो आ चुका है, आप सभी लोगों ने शायद देख ही लिया होगा। मेरा इस बारे में क्या ओपिनियन है, किसके मैनिफेस्टो में कौन सी अच्छी बातें हैं और कौन सी बेकार बातें हैं, तो उसी बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं कांग्रेस के मैनिफेस्टो के बारे में, जिसके अंदर बहुत सारी बातें तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन एक पॉइंट उनका ये है कि एक लाख रुपए सालाना वो गरीब परिवारों को देंगे और उसमें भी जो घर का सबसे बड़ा बुजुर्ग होगा उसके खाते में पैसे आएंगे। ठीक है, योजना बहुत अच्छी है, एक तरह से माना जाए तो आठ साढ़े आठ हज़ार रुपये मंथली वो एक गरीब परिवार को सपोर्ट करने के लिए देंगे, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन बुराई ये है कि हमारे देश की जीडीपी कितनी है और उस जीडीपी का कितना पैसा वो गरीबों में बांटने की बात कह रहे हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो हमारे देश में वैसा तो बताया जाता है अस्सी करोड़ गरीब लोग हैं, तो अस्सी करोड़ तो वो लोग हैं जो मिडल क्लास की रेखा से भी नीचे आते हैं, तो यानी कि वो सब गरीब हो गए। तो अगर एक परिवार में एक गरीब को भी वो देते हैं तो तीस चालीस करोड़ लोग बन जाएंगे। तो अब चालीस करोड़ लोगों को एक लाख रुपए सालाना देना, तो वैसे आपको लगेगा एक लाख रुपए तो है राहुल जी कौन सी बड़ी बात हो गई, तो भाई बड़ी बात ये हो गई कि चालीस लाख करोड़ रुपए क्या वो सालाना दे पाएंगे? आप समझिए। और हमारे देश की जीडीपी कितनी है, जितनी हमारे देश की जीडीपी है क्या उतना ही पार्ट वो गरीबों में बांटने की बात कह रही है? चलो हम भी कहते हैं बीस करोड़ लोग ले लीजिए, दस पंद्रह करोड़ ले लीजिए, तो पंद्रह लाख करोड़ बीस लाख करोड़ रुपए सालाना वो बांटने की बात कह रहे हैं, तो वो किस आधार पर कह रहे हैं? तो ये तो वही कहावत हो गई, ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। ना तो कांग्रेस कभी सरकार आएगी सत्ता में और ना ही वो कभी ये वादे अपने पूरे करने की कोशिश करेगी। तो वो सिर्फ लोगों को भ्रमित करने के लिए ऐसी योजनाएं बनाई जा रही हैं। वहीं पर दूसरी बात करें बीजेपी की, तो यहाँ पर मोदी जी ने जो अच्छे काम किए हैं जो बुरे काम किए हैं, पहले मैं बुरे काम बता देता हूँ। सबसे गलत काम तो मुझे जो लगता है मोदी जी का वो ये है कि मिडल क्लास के लिए वो बिल्कुल नहीं सोचते। मिडल क्लास से वो चाहते तो हैं कि वो टैक्स टाइम पर दे और सारी चीज़ें करे, ईमानदारी से अपना घर चलाए, लेकिन भाई आप मिडल क्लास लोगों के लिए कुछ नहीं सोचते। आपकी एक योजना नहीं है जो मिडल क्लास इंसान को फायदा पहुंचाए। आपने बहुत अच्छी बात है सत्तर साल से ऊपर के लोगों के आयुष्मान योजना आपने शुरू की, उसमें कोई ये नहीं है कि लोअर मिडल क्लास ही होगा मिडल क्लास होगा, ठीक है सबके लिए। और मुझे लगता है आयुष्मान योजना में सत्तर साल से ऊपर के लोगों को शामिल करना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत ही बुजुर्गों को पड़ती है मेडिकल की। आजकल तो खैर कोई उम्र का हिसाब नहीं रहा, लेकिन फिर भी हम मान के चलते हैं कि भाई ज़रूरत तो पड़ती है सबसे ज़्यादा। और क्योंकि बुजुर्गों के साथ दिक्कत यह है, यानी कि जो सीनियर सिटीजन है उनका मेडिकल भी नहीं हो सकता। अभी हम तो इस उम्र में मेडिकल करा सकते हैं, लेकिन एक चालीस साल पचास साल के बाद मेडिकल भी नहीं होता, और होता है तो इतने प्रीमियम पे होता है कि कोई कराना भी नहीं चाहेगा। तो ये बहुत अच्छी योजना है कि चलो। इसके अलावा उन्होंने आवास घर की भी जो बात की कि चार करोड़ लोगों को और आवास घर बनाकर दिया जाएगा, तो एक तरह से देखा जाए तो पच्चीस तीस करोड़ लोगों का इसमें भी बेनिफिट है, क्योंकि गरीब परिवार में ये देखा जाता है कि अभी भी वो जॉइंट फैमिली में रह, रहते हैं ज़्यादातर लोग। ये मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास जितनी हाई सोसाइटी में आप जाओगे वहाँ पर आपको मिलेगा छोटी फैमिली। गरीब में तो ये आपको दादा भी मिलेगा दादी भी मिलेगी। तो गरीबों का ये है कि छः सात लोगों का परिवार अनुमान होता ही है, आप गाँव में जाकर देखेंगे तो। तो उनके लिए योजना निकाली गई है, तो चालीस करोड़ लोगों को घर मिलेगा। लेकिन मिडिल क्लास के लिए कोई राहत की बात नहीं है।
किसी भी तरह से, तो मिडिल क्लास को यहाँ कुछ नहीं मिल रहा। सिर्फ मोदी जी अपेक्षा तो रखते हैं कि वो टैक्स टाइम पर पे करे, ईमानदारी से टैक्स दे, जितना कमा रहा है उतना टैक्स दे। लेकिन जब मिडिल क्लास के लिए आप कोई योजना लेकर ही नहीं आओगे तो भाई मिडिल क्लास भी क्यों फिर अपनी इतनी ईमानदारी दिखाएगा, इतनी देशभक्ति दिखाएगा। ठीक है, मोदी जी को सपोर्ट करते हैं उनके अच्छे का, कामों के लिए, जैसे जितने फ्लाईओवर्स उन्होंने बनाए हैं दस सालों के अंदर, जितना रेल का विकास हुआ है दस सालों के अंदर, तो वो दिखता है। वो बिल्कुल मैं कहता हूँ जो पचास सालों में काम नहीं हुए वो दस सालों में उन्होंने किए हैं। मैं धारा तीन सौ सत्तर की, राम मंदिर की, इनकी बातें नहीं कर रहा हूँ, डेवलपमेंट की बातें कर रहा हूँ, जो देश में डेवलपमेंट हुआ है और वो दिखता भी है। लेकिन इससे मिडिल क्लास को फायदा नहीं है। हो क्या रहा है, मैं बहुत अच्छी बात आपको बताता हूँ कि लोअर मिडिल क्लास यानी कि जो गरीब इंसान है वो मिडिल क्लास से ज़्यादा पैसा कमा रहा है। अब आप कहोगे राहुल जी ऐसा कैसे हो जाएगा, तो भाई एक गोलगप्पा बेचने वाला, एक रिक्शा चलाने वाला, आप पूछो वो रोज़ के हज़ार पंद्रह सौ रुपये अपने घर लेकर जाता है। और आप भी जानते हैं हज़ार पंद्रह सौ कोई बड़ी बात नहीं कह रहे राहुल जी, लेकिन आज की डेट में मिडिल क्लास इंसान वो पच्चीस हज़ार रुपये मंथली की नौकरी कर रहा है, तीस हज़ार रुपये मंथली की नौकरी कर रहा है। बहुत कर रहे होंगे जो पचास हज़ार भी कमा रहे हैं, एक लाख भी कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी उनके खर्चे उस हिसाब से हैं। गरीब आदमी का इतना खर्चा नहीं है, लेकिन उसकी कमाई ज़्यादा है। तो इसलिए धीरे धीरे जो गरीब है वो तो मिडिल क्लास में आ जाएगा, और मुझे लगता है जो मिडिल क्लास इंसान है वो धीरे धीरे गरीबी की रेखा की तरफ जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो ठेला तो चला नहीं सकता। आप समझिए बात को, क्योंकि मिडिल क्लास इंसान की बात आ जाती है रिस्पेक्ट पे भी, इज्जत पे भी बात आ जाती है। तो ठेला वो खींच नहीं सकता और दुकान चलाने के उस पर पैसे नहीं है, तो दुकान के उसे खर्चे भी निकालने हैं, कमाई उसकी उतनी हो नहीं रही है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा मार आती है मिडिल क्लास इंसान की। नोटबंदी में भी सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ वो किसका हुआ? पैसे वाले लोगों का तो ज़्यादा क्या, उन्होंने तो पैसा देकर अपना नोट बदलवा ही लिया। सबसे ज़्यादा मार पड़ी मिडिल क्लास इंसान पे। तो इसी वजह से मुझे लगता है जो मोदी जी की कुछ ऐसी नियमावली है या जो वो नियम बनाते हैं ना, वो मिडिल क्लास को ध्यान में रखते हुए नहीं बनाते, जो कि मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट करती है ये चीज़ें। बाकी इस बारे में दोस्तों आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे तो यार कहीं ना कहीं लगता है कि मोदी जी के बहुत सारे फैसले बहुत अच्छे हैं, लेकिन गरीब लोगों के लिए वो सपोर्ट करने के लिए बनाते हैं, मिडिल क्लास को ध्यान में रखते हुए कोई फैसला नहीं बनाते जो कि उन्हें बनाना चाहिए।